हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं स्ट्रेट लाइंस का एग्जांपल नंबर 11 देखते हैं क्या है। Find the equation of the line whose perpendicular distance from the origin is 4। हमें equation of line find out करनी है जिसका ओरिजिन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस 4 गिवन है, and the angle which the normal makes with positive direction of x axis is 15 degree. और जो एंगल फॉर्म कर रहा है वो कितना डिग्री कर रहा है, 15 डिग्री विद एक्स एक्सिस। तो इक्वेशन ऑफ लाइन क्या होगी? अब यहां पे नॉर्मल फॉर्म वाली इक्वेशन हमारी यूज होनी है। किसकी यूज करनी है? नॉर्मल फॉर्म की, क्योंकि परपेंडिकुलर डिस्टेंस दे रखा है तो वो नॉर्मल फॉर्म हो गया। तो यहां पे सबसे पहले जो चीज गिवन है वो लिखते हैं, सॉल्यूशन देखते हैं इसका। परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखो कितना दे रखा है बच्चों, 4। पी की वैल्यू हो गई हमारे पास। थीटा कितना दे रखा है, 15 डिग्री। अब equation of normal form, normal form क्या होती है, जल्दी से लिख देंगे। X cos omega plus y sine omega is equal to P। Omega क्या होता है यहां पे, एंगल फॉर्मेशन, जो कि हमारा 15 डिग्री गिवन है। ये हमारा एक तरीके से यहां पे ओमेगा गिवन है, ठीक है। P क्या है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस। साइन और कोस क्या है हमारा, ट्राइगोनोमेट्रिक फंक्शन। X और y किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, x axis और y axis को। तो यहां पे वैल्यू पुट करते हैं, x cos omega की वैल्यू क्या है, 15 डिग्री, प्लस में y sine 15 degree is equal to P की वैल्यू क्या है बच्चों, 4। बस ये इक्वेशन हो गई हमारी नॉर्मल फॉर्म की। अब बात सुनो ध्यान से, कई बार क्या होता है क्वेश्चन के अंदर 15 डिग्री की वैल्यू गिवन होती है आपको, क्या होती है, गिवन होती है। जैसे इस क्वेश्चन के अंदर भी शायद बुक के अंदर गिवन है, कोस 15 डिग्री किसके इक्वल होता है हमारा, root three plus one upon में टू रूट टू। और साइन 15 क्या होता है, साइन चेंज हो जाएगा बस, root three minus one upon में टू रूट टू। तो ये वैल्यू अगर गिवन हो तो हमें ये वैल्यूज यहां पे पुट करके दिखानी है। क्या हो जाएगा, x, यहां पे कोस 15 की वैल्यू क्या है हमारी, under root three plus one upon में टू रूट टू लिख दिया, प्लस में y साइन 15 की क्या हो जाएगी, under root three minus one upon में two root two is equal to four. अब यहां पे देखो दोनों के बेस में टू रूट टू है तो टू रूट टू से यहां मल्टीप्लाई हो जाएगी, x की मल्टीप्लाई करेंगे तो root three x plus x plus में root three y minus y is equal to four into two root two. अब इनको हम क्या कर सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, ये form root three plus one into x, यही की यही भी रख सकते हैं, और यहाँ पे प्लस में root three minus one into y is equal to eight root two. ये फॉर्म भी हो सकती है हमारी, ये फॉर्म भी हो सकती है, दोनों की दोनों फॉर्म में हम राइट डाउन कर सकते हैं, दोनों हमारे आंसर करेक्ट है। अगर हमें वैल्यू नहीं गिवन है तो ये आंसर भी हमारा क्या है, करेक्ट है। क्लियर हो गया क्वेश्चन, समझ में आ गया कैसे करना था। कोई भी डाउट लगे तो कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं, अदरवाइज NexaClasses को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching NexaClasses.